क्या हाल है आप सबके? ANTIM PRAHAAR में selected assertion reason questions unit 2 आपने Telegram Channel पर इनको अटेम्प्ट किया, काफी बढ़िया अटेम्प्ट कर रहे हैं, कीप इट अप, बहुत पास है NEET एंट्रेंस एग्जाम के और आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन यूनिट 2 से। सो एक बार अटेम्प्ट कीजिए। क्वेश्चन में असर्शन है in epigynous flowers the ovary is said to be superior. तो ये स्टेटमेंट गलत है बेटे, ये स्टेटमेंट गलत है, आपको पता चल गया आपका आंसर ऑप्शन 4 है। बहुत तेजी से आप कर सकते हैं। तो इधर देखिए, मैंने ये एक स्टाइल, स्टिग-, स्टिग्मा स्टाइल और ये ओवरी बनाया, ये गाइनेशियम है, यहाँ ओव्यूल्स हैं। अब मैं इसमें रिसेप्टेकल और हाइपेंथियम बना रहा हूं। दिमाग लगाइएगा, आप, आप सब इस शब्द को जानते हैं। और इसको ले जा करके ओवरी के ऊपर जा करके यहाँ पर मैंने इसको फ्यूज कर दिया। अब आप ओवरी की पोजीशन देखिए, इस पॉइंट ऑफ अटैचमेंट से नीचे है। इस तरह की ओवरी को आप इंफीरियर ओवरी कहते हैं। और यहाँ से अब आप ये देखेंगे कि बाकी फ्लोरल पार्ट्स जो है वो इमर्ज कर रहे हैं। And that is why we are saying कि ओवरी एक्चुअली क्या होगी बेटे, इंफीरियर होगी। So in epigynous flower the gynoecium occupies the highest position, ये बात गलत है। और आपने ये कहा कि ऑप्शन 4 करेक्ट आंसर है। हाइपेंथियम शब्द जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 अटेम्प्ट करिए। Monocot seeds like wheat and rice are staple food around the world. बात समझने की कोशिश करिए, व्हीट, राइस, मेज, ये तीन सबसे कॉमन प्लांट्स हैं जो सीरियल्स हैं, जो स्टेपल डाइट है वर्ल्ड ओवर डिफरेंट कल्चर्स में। और ये सारे के सारे मोनोकॉट्स हैं। मोनोकॉट्स की इंपॉर्टेंस समझिए। सो हम ये कह रहे हैं ये स्टेपल डाइट है, इसकी वजह क्या है? इनका जो एंडोस्पर्म है वो बहुत स्टार्ची है और उसके अंदर बहुत सारे और न्यूट्रिएंट्स भी प्रेजेंट हैं। उस एंडोस्पर्म की मिलिंग से आटे बनाए जाते हैं, आटा फ्लोर बनाया जाता है और उसको फिर डिफरेंट कल्चर्स में कंज्यूम किया जाता है, इसलिए ये स्टेपल डाइट की तरह काम करते हैं। So the endosperm of monocot seed contains high levels of starch, protein and other essential nutrient. और जैसे ही आपने ये कहा बिकॉज, उसके बाद ये नेचुरल फ्लो कर रहा है, ऑप्शन 1 करेक्ट आंसर है। एसर्शन रीजन दोनों ट्रू है और रीजन एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को। नंबर 3 करिए। Number 3, in monocot roots and stem the vascular bundles are closed. ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक लग रही है। इसके बाद लिखते हैं बिकॉज, हम ये कह रहे हैं बिकॉज इसमें वास्कुलर कैम्बियम नहीं है। सो इसमें क्लोज तब कहते हैं जब कैम्बियम प्रेजेंट नहीं है और इसकी वजह से they are not able to undergo secondary growth, they do not produce secondary tissues. So this would be the because. यहां क्या लिखा है, In monocot roots and stem, ध्यान दीजिए यहाँ पर रूट और स्टेम को इकट्ठा किया हुआ, यहाँ गलती होने की संभावना होगी। सो एग्जाम में आप देख लीजिए कि दोनों रूट नहीं, ऐसे नहीं लिखा है monocot root and monocot, monocot root and monocot stem लिखा है, ऐसा नहीं लिखा है कि monocot root and dicot root. यहाँ पर एक रूट लिखा है, एक स्टेम लिखा है, और दोनों के लिए क्या लिखा है कि डिफरेंट रेडियाई पर वास्कुलर बंडल प्रेजेंट होंगे। That is incorrect. Radial vascular bundle केवल रूट्स में देखने को मिलते हैं, स्टेम में नहीं, और स्टेम की वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गई है। मोनोकॉट स्टेम में जो वास्कुलर बंडल है वो स्कैटर्ड होता है। सो आपने कहा ये वाली स्टेटमेंट गलत है, एसर्शन ठीक है, रीजन गलत है। Option 3 is the correct answer. चलिए फोर्थ क्वेश्चन करिए। In many grass species, leaves roll inward during dry conditions. So देखिए होता क्या है, जब आप ग्रास की बात कर रहे हैं तो ग्रास एक मोनोकॉट है। यहां पर जो सेंट्रल वेन है एडेक्सियल एपिडर्मिस के पास में आप ये देखेंगे कि कुछ कलरलेस सेल्स होते हैं बड़े-बड़े, इनको हम कहते हैं बुलीफॉर्म सेल्स। सो इनको हम क्या कहेंगे, बुलीफॉर्म सेल्स कहेंगे। जब ये टर्जिड हो जाएंगे, इनके अंदर पानी भर जाएगा, जब टर्जिड हो जाएंगे तो लीफ खुल जाएगी, लीफ इस तरह से खुल जाती है, और जिस टाइम पर वाटर स्ट्रेस होगा तो ये फ्लैसिड हो जाएंगे और लीफ अंदर की तरफ कर्ल इन कर जाएगी। सो हमने कहा ये स्टेटमेंट ठीक है because कुछ ना कुछ बुलीफॉर्म सेल्स का रीजन होना चाहिए। तो हमने ये देखा कि वही लिखा हुआ है bulliform cells are present on the upper surface, जैसे मैंने आपसे कहा adaxial primarily along the mid rib in some species, लेकिन ये नहीं लिखा, बुलीफॉर्म सेल तो लिख दिया, लेकिन यहां पर बेटे ध्यान देना ये नहीं लिखा कि लीफ रोल क्यों हो रही है, केवल ये बता के छोड़ दिया है कि बुलीफॉर्म सेल्स हैं। ये जो टर्जिड और फ्लैसिड की मैं बात बता रहा था जिसकी वजह से कर्लिंग हो रही है वो नहीं है, तो मेरा रीजन नहीं आया है। इसीलिए मैं कहूंगा एसर्शन ठीक है, रीजन ठीक है, लेकिन रीजन प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है एसर्शन को। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर है। 1 और 2 में जो कंफ्यूजन होता है उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि क्यों नहीं होना चाहिए। Number 5, improperly developed pericycle in dicot root causes impaired secondary growth. बिल्कुल ठीक है, सेकेंडरी ग्रोथ हमारे सिलेबस में वैसे नहीं है, लेकिन डाइकॉट की जो एनाटॉमिकल फीचर दिए हुए हैं उसमें सेकेंडरी ग्रोथ मेंशन्ड है। पेरीसाइकिल के बारे में आपकी NCERT बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तरीके से कहती है कि डाइकॉट रूट में जो पेरीसाइकिल है दो बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रही है, एक तो इनिशिएशन ऑफ लेटरल रूट्स और दूसरी तरफ जो वास्कुलर कैम्बियम है उसका इनिशिएशन भी इसी की वजह से होता है, और वो जो वास्कुलर कैम्बियम है वो सेकेंडरी ग्रोथ में सेकेंडरी टिश्यूज बनाता है, सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम बनाता है। तो अगर ये पेरीसाइकिल इंप्रॉपरली डेवलप हुई तो प्रॉपर सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, ये हमारा because होना चाहिए। तो pericycle contributes to the development of the vascular cambium in dicot roots, बिल्कुल ठीक है, और ये हमारे because को एक्सप्लेन भी कर रहा है। मैंने ये कहा कि ऑप्शन 1 करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 6 कीजिए।
Frog skin must be kept moist. All respiratory surfaces must be kept moist. किसी भी रेस्पिरेटरी सरफेस पर मॉइस्चर होना चाहिए, क्योंकि जो गैस है वो इस फ्लूइड में डिसॉल्व होती है, फिर दूसरी तरफ डिफ्यूज करती है। आपने हेनरी लॉ पढ़ा होगा। So please try to understand this very clearly. So यहां पर इंटरफेस पे, गैस लिक्विड इंटरफेस पे यहां डिसॉल्व होकर के दूसरी तरफ क्या होता है, डिफ्यूजन होता है। और क्योंकि फ्रॉग स्किन से रेस्पायर करता है तो उसे अपनी स्किन को मॉइस्ट रखना पड़ेगा। ये इस पे स्केल्स भी नहीं हो सकते और ये ग्लैंडुलर होगी। सो हमने कहा frog perform a significant part of gas exchange through their skin. ये मेरे because को बिल्कुल एक्सप्लेन कर रहा है। ऑप्शन वन करेक्ट आंसर है। नंबर सेवन देखिए, tadpoles are ammonotelic while adult frogs are generally ureotelic. So tadpole ammonotelic है, adult frog generally urico, ureotelic है, because, because ये है कि tadpole पूरा का पूरा टाइम पानी में रहता है और ammonotelism is an is a good strategy if the availability of water is not a problem. Ammonia काफी टॉक्सिक है, पानी में आसानी से डिसॉल्व हो जाती है, उसे एलिमिनेट किया जा सकता है, लेकिन जब लाइफ लैंड पर आने की कोशिश करेगी तो terrestrial organism must conserve water, और उस टाइम पर ये मेटामॉर्फोसिस के दौरान ये फिजियोलॉजिकल चेंज भी होता है कि जो एडल्ट फ्रॉग है उसको वो यूरियोटेलिक हो जाता है। So tadpoles are the larval stage of the frog, ये बात बिल्कुल ठीक है, पर ये हमारे because को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। मुझे समझ में आ गया, ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट करिए। Laying many eggs is a natural evolutionary tactic employed by female frogs to maximize their reproductive success. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट और बिल्कुल ठीक है। आपकी NCERT ये कह रही है कि ढाई हजार से ज्यादा एग्स जो है वो फीमेल, फीमेल फ्रॉग ले कर सकती है। ज्यादा एग ले करना स्पॉनिंग होती है, वाटर रिक्वायर्ड है फर्टिलाइजेशन के लिए, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में प्रीडेटर का खतरा बहुत ज्यादा है, और ये जो पर्टिकुलर फर्टिलाइज्ड एग है या टैडपोल्स हैं, इन सब का बचना बहुत ही, बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इनकी जो थ्रेट है सर्वाइवल की वो बहुत ज्यादा है। इसीलिए रिप्रोडक्टिव सक्सेस को बढ़ाने का तरीका ये होगा कि नंबर ऑफ एग को इंक्रीज किया जाए। सो अगर हम ये देखें कि यहां पर because लिखे तो हम यहां पर ये देख रहे लिखा है survival rate of frog eggs and tadpoles is extremely low due to predation. ये हो, ये बिल्कुल वही, ये बिल्कुल वही बेटे एक्सप्लेनेशन है जो हम अभी बात कर रहे थे, तो बिल्कुल ठीक बैठा और हमने ये कहा कि option one should be the correct answer. अगला क्वेश्चन करिए।
Frogs maintain ecological balance, ये गलत हो सकता है बेटे। फ्रॉग मेंटेन इकोलॉजिकल बैलेंस, ये बात बिल्कुल ठीक है, इसके पीछे बिकॉज लगाइए। सो बिकॉज में अपनी NCERT की लाइन देखिए, इकोलॉजिकल बैलेंस इसलिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बेटे फूड चेन और फूड वेब के अंदर। सो बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बेटे in the transfer of energy and linking different trophic levels in food chain and food web. ये वो वजह है फूड चेन और फूड वेब, ये वो वजह है कि ये इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट है। यहां पर जो हमारा रीजन दिया हुआ है वो ये है कि क्यों बेनिफिशियल है मैनकाइंड के लिए, जाके देखिए NCERT. सो अभी तक जो मुझे क्वेश्चन दिखाई दिए ये वो क्वेश्चन है जो जल्दीबाजी में गलत हो सकता है। तो यहां पर हमने ये कहा कि यहां पर क्वेश्चन ये नहीं है कि मैनकाइंड के लिए, हमारे लिए क्यों बेनिफिशियल है, हम इकोलॉजिकल बेनिफिट की बात कर रहे हैं। ये बात सही तो है पर ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रही। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। आखिरी और देख लीजिए बेटे, frogs do not have external ears, reason है फ्रॉग्स आर डेफ, आंसर तीन है। सो फ्रॉग्स सुनते हैं, बिल्कुल सुनते हैं। बात यह है कि पानी के अंदर तैरने के लिए ये ड्रैग फोर्स वगैरह इस्तेमाल होगा, यहाँ पर कोई बहुत सारी टॉक्सिन्स वगैरह इकट्ठे हो सकते हैं ईयर कैनाल के अंदर, पानी के अंदर फ्रॉग को तैरना है। You can understand there is no point in having, there is no point in having external ear, that would be the reason. Option three answer है। उम्मीद है आपको इनसे बेनिफिट हो रहा होगा। बहुत जल्दी यूनिट थ्री के साथ आपसे मिलता हूं।